नमस्कार, स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में। बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की। अमेरिका कोलंबिया पर टूटा जिका विषाणु का कहर। मच्छरों से उत्पन्न विषाणु जिका ने ब्राजील के बाद कोलंबिया में भी कहर ढाना शुरू कर दिया है और यहां भी तेरह हजार पाँच सौ से अधिक लोग इससे संक्रमित हो गए हैं, जबकि अमेरिका में मच्छर जनित जिका वायरस के संक्रमण के पांच मामले सामने आए हैं। इनमें से फ्लोरिडा में तीन और इलिनोइस में दो मामले दर्ज किए गए हैं। कोलंबिया के स्वास्थ्य मंत्री अलेजांद्रो गिविरिया ने बताया कि जिका का संक्रमण आने वाले समय में और फैलने की आशंका है। उन्होंने कहा कि इससे करीब सात लाख लोग संक्रमित हो सकते हैं। पैन अमेरिकन हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के आंकड़े का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि ये आंकड़ा ब्राजील के आंकड़ों के बाद सर्वाधिक है। सर्दी के कारण दिल्ली के सरकारी स्कूलों में छुट्टी। दिल्ली सरकार ने कड़ाके की सर्दी को देखते हुए सरकारी स्कूलों की प्राथमिक कक्षाओं को निलंबित करने का निर्देश दिया है और निजी स्कूलों से कहा है कि वे समय सारिणी में बदलाव करें। निजी स्कूलों से कहा गया है कि वो खुद स्कूल के समय में बदलाव करें, जबकि सरकारी स्कूलों को निर्देश जारी किए गए हैं कि वे अपने सामान्य समय से एक घंटा देरी से स्कूल शुरू करें। उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा कि सरकार ने सर्द मौसम को देखते हुए तीन दिनों के लिए प्राथमिक कक्षाओं को बंद किया है। इसके अलावा हमने इस संदर्भ में निजी स्कूलों को दिशा निर्देश जारी किए हैं। देश के समक्ष भारी आर्थिक संकट, कांग्रेस। बुधवार को शेयर बाजारों में जोरदार गिरावट के बीच कांग्रेस ने दावा किया है कि देश के समक्ष भारी आर्थिक संकट है और भारत को दुनिया में सबसे तीव्र वृद्धि वाली अर्थव्यवस्था बताने वाले अनुमानों के आंकड़ों की विश्वसनीयता पर सवाल उठाया। पार्टी प्रवक्ता दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि भाजपा सरकार भले ही भारत को सबसे तीव्र वृद्धि वाली अर्थव्यवस्था के रूप में पेश करे, लेकिन दुनिया आंकड़ों पर संदेह जता रही है। हुड्डा ने नेवेस्की कैपिटल न्यूज़लेटर का हवाला दिया। इसमें कंपनी ने अपने ग्राहकों से कहा है कि चीन की वास्तविक जी डी पी वृद्धि दर सात दशमलव एक प्रतिशत है और भारत की सात दशमलव चार प्रतिशत, जिसमें अतिशयोक्ति है। उन्होंने कहा कि निवेश कंपनी ने भारत में अपना कामकाज समेट लिया है।